नमस्कर मैं होमीत और गैजट्स फर यू की एक नए वडियो में आपका स्वागत है आज हम करने वाले हैं कंपेरजन वीवो के वी 11 प्रो और ओपो एप 9 प्रो के बीच में क्योंकि दोनों ही फोन्स आपको मिल जाते हैं almost same price में तो comparison तो बनता ही है आज हम करने वाले हैं दोनों ही फोन्स के बीच में speed test और camera comparison तो काफी interesting comparison वाले है और इस वीडियो को देखकर आप जान पाएंगे कि कौन से फोन का performance बेटर है और कौन से फोन का camera तो अगर आप भी जाना जाते हैं तो बने रहीएगा अमारे साथ इस वीडियो में सबसे पहले बात करते हैं दोनों ही फोन की hardware configuration और price की आपको पता दें वीवो वी 11 प्रो आपको मिलता है 25,990 रुपे की प्राइज में जहां भी use किया गया है Snapdragon का 660 chipset और अगर हम बात करते हैं Oppo F9 Pro की तो यह आपको मिलेगा 23,990 रुपे की price में और इसमें use किया गया है Mega Tech का Helio P66 chipset तो कहने का मतलब यह है कि difference है स्रिफ 2,000 रुपीज का अब यहां पर आपको कौन से फोन की तरफ जाना चाहिए यह आज आपको इस वीडियो में पता लगेगा तो चलिए करते हैं पहले speed test को start और देखते हैं कि कौन से फोन का performance हमें better देखने को मिलता है और इस speed test में हम देखने वाले हैं कि कौन से फोन का speed आपको अच्छा देखने को मिलेगा और कौन से फोन का rem management आपको अच्छा देखने को मिलेगा तो चलिए करते हैं इस round को start करते हैं बस्तね ज दो चिट औयकिएम झुट हाझकाँ ज तो चाँगावी बस्तねφ जाइएँ जायकिंवा बस्त heshet जास हैं कान्हें मॉड़ों जाइँ आफच Western क जारी कियाई़ art जारी को उ Billy's Cr customs झाल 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 तो ये था speed test दोनों ही phones के बीच में आप देख सकते हैं दोनों ही phone के final score यहाँ पे हमें winner तो देखने को मिला वीवो का वी 11 pro क्योंकि उसने complete time लिया था 2 minutes and 54 seconds और ओपो F9 pro का time था 2 minutes and 56 seconds यहाँ पे different बहुत जाता नहीं है लेकिन winner एक तरीकेस है वीवो का V11 pro क्योंकि ओपो F9 pro में हमें देखने को मिली RAM management की issue और यह हम पहले भी देख चुके हैं कि OPPO Realme इनकी phones में हमें RAM management का issue देखने को मिलता है और हम पहले भी इस बात को report कर चुके हैं लेकिन अभी तक यह color OS के कारण आपको दिक्कत देखने को मिलती है तो यहाँ पर अगर RAM management की आद हम नहीं करते और बात करते हैं first round की तो वहाँ पे obviously MediaTek का Helio P60 chipset एक better chipset हमको देखने को मिला काफी जल्दी complete कर लिया था लेकिन RAM management की issue होने की वाज़े से वहाँ पे काफी स देखने को मिलता है लेकिन अगर RAM management color OS का ठीक हो जाए तो no doubt काफी अच्छा performance हमको देखने को मिलेगा ओपो के फोंस में भी और रियल में की फोंस में भी तो चलिए आप चलते हैं camera comparison की तरफ तो आपको बता दे दोनों ही फोंस में आपको मिलता है dual ear camera setup लेकिन यहाँ पे आ दोनों ही फोंस में दिया गया है 25 Megapixel का तो चलिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ sample pictures यह pictures ली गई है auto mode में और यहाँ पे आप देख सकते हैं clearly काफी better images आपको देखने को मिल रही हैं Vivo के V11 Pro में OPPO M9 Pro की images थोड़ी सी dull लेकने को मिल रही हैं और अगर हम बात करते है detailing की अगर हम बात करते हैं natural color की तो वो भी आपको Vivo के V11 Pro में better देखने को मिलेंगी अब अगर हम बात करते हैं portrait pictures की तो यहाँ पे तो आप clear decision ले ही सकते हैं कि Vivo V11 Pro की portrait pictures है वो आपको definitely better देखने को मिलेगी क्योंकि वहाँ पर आपको काफी अच्छा bouquet देखने को मिल रहा ह हाला कि वो थोड़ सा artificial लग रहा है अगर हमने compare किया था इसको Poco F1 से लेकिन अगर हम compare कर रहे हैं Oppo F9 Pro से तो obviously वो बेटर है क्योंकि यहाँ पर आपको Oppo F9 Pro में 16 प्लस 2MP का dual gear camera setup मिलता है में जो secondary sensor है सरफ 2MP का है तो उसकी वज़ए से Oppo F9 Pro बहुत ज़्यादा बुके create नहीं कर पा रहा है और आप यहाँ पर देख सकते हैं अगर single camera भी होता 16MP का तो आपको result ऐसे ही देखने को मिलते हैं मेरे कहने का मतलब 2MP का जो secondary sensor दिया है वो किसी भी काम का नहीं है बहुत ज़दा बुके अपको यहाँ पर देखने को नहीं मिल रहा है तो इसमें winner मेरे को देखने को मिलता है वीवो का V11 Pro अब बात करते हैं दोनों ही phones की front camera की तो यहाँ भी आप clear winner देख सकते हैं काफी bright selfie हमको देखने को मिल रही है वीवो की तरफ से जबकि OPPO की तरफ से थोड़ सा dull selfie देखने को मिल रहा है अब उसका reason क्या है यह कुछ नहीं कह सकते क क्योंकि दोनों ही phones में आपको जो aperture मिलता है वो सेम है जो camera sensor है friend का वो भी सेम है लेकिन आप देख सकते हैं वीवो V11 Pro की जो selfie है वो बहुत ज़्यादा bright है बहुत ज़्यादा clear है जबकि OPPO अपने intro थोड़ा सा डर लग रहा है तो यहाँ पे clear winner में को देखने को मिल रहा है camera में वीवो का V11 Pro और आप इन रिजल्ट से देख दी सकते हैं तो यह था एक complete conclusion जहां पे आपको performance भी देखने को मिली Mediatek का Helio P60 chipset no doubt एक अच्छा chipset था लेकिन RAM management का अगर issue ठीक हो जाता है color OS में तो no doubt काफी अच्छा perform करेगा और अगर हम बात करते हैं वीवो की V11 Pro की तो no doubt Snapdragon का 660 chipset भी अच्छा chipset है लेकिन comparison करते हैं Mediatek के Helio P60 से तो वो थोड़ा सा down हो जाता है और अगर हम बात करते हैं Vivo V11 Pro की RAM management की तो वो बहुत अच्छी है हमने पिछले comparison में देखा था और इस comparison में भी हमें यही देखने को मिला और बात करें camera की तो obviously वहाँ पे Vivo V11 Pro clear winner है तो यही था आज के वीडियो में उमीद है आपको पसंद आया होगा तो इस वीडियो को लाइक और शेर करना बिल्कुल मुद्भूली का अगर आप चाते हैं ऐसे ही और वीडियो देखना तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए अगर आपके बैस है और कोई सवाल है सो जाओ तो नीचे आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत दन्यवाद मिलते हैं आपसे अगला ऐसे ही किसी वीडियो में तब तक के लिए आपके दिन शुक है